Welcome to my channel NHT. आज हम लोग जानेंगे कंप्यूटर फंडामेंटल, मतलब कि बेसिक नॉलेज, कंप्यूटर का स्टार्टिंग नॉलेज कि आखिर कंप्यूटर क्या है, कैसे है, कैसे काम करता है, उसका जनरेशन क्या है, पहले कंप्यूटर कैसे था, ये सारा इंफॉर्मेशन आज का वीडियो में हम बताएंगे। स्टार्ट करते हैं कि कंप्यूटर आखिर क्या है। तो अगर हम सो बोलेंगे कि कंप्यूटर क्या है, तो ऐसे बुकिश लैंग्वेज तो बहुत है, जैसे कि अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि computer is an electronic device which convert data into information. ऐसे हम देखेंगे तो क्या होता है कि कंप्यूटर क्या करता है, एक डेटा को क्या करता है, वो प्रोसेस करता है। तो डेटा क्या है और डेटा को प्रोसेस करके क्या बना देता है, इंफॉर्मेशन बना देता है और आउटपुट के रूप में हमको वापस देता है। तो ये आखिर डेटा क्या है, तो डेटा क्या है कि रॉ फैक्ट्स, स्क्रीन पे जैसे देख रहे हैं, raw facts are known as data. Example 50, जैसे एग्जांपल फर्स्ट लिख दिए 50, 50 लिख दिए, तो अब ये 50 क्या है, ये तो नंबर है, ये हमको समझ में आ रहा है, लेकिन ये 50 क्या है, ये लीटर, ये रुपीज, कुछ भी हो सकता है। वहीं अगर उस 50 के आगे अगर हम आर एस लगाते हैं, रुपीज लगा देते हैं, तो वो क्या बन जाता है, एक तरह का इंफॉर्मेशन, वो डेटा से हमको इंफॉर्मेशन मिल रहा है, तो वो क्या हो गया, एक 50 रुपीज हो गया। तो वही चीज इंफॉर्मेशन क्या होता है, data which conveys the meaning is called information. मतलब कि जो डेटा हमको मतलब समझाए, अर्थपूर्ण डेटा को सूचना या फिर इंफॉर्मेशन कहते हैं। अब देखते हैं कि कंप्यूटर का शॉर्टकट क्या होता है, कंप्यूटर का फुल फॉर्म। कंप्यूटर का फुल फॉर्म क्या होता है, commonly operated machine particularly use for trade, education and research. अब ये कहां कहां, अगर इसको हिंदी में देखेंगे, इंग्लिश में अगर नहीं समझ में आया किसी स्टूडेंट को, तो सामान्य रूप में काम में आने वाली मशीन जो विशेष रूप में कहां कहां काम में आती है, व्यापार में, अनुसंधान कार्य में, एडुकेशन में, ये सब सारे क्षेत्र में ये सब काम में आते हैं। इसी को, इसी को इसका फुल फॉर्म बना दिया गया। हर एक जगह अलग-अलग तुमको फुल फॉर्म मिलेगा, लेकिन फिलहाल अभी जो हम लोग देख रहे हैं वो क्या है, commonly operated machine particularly use for trade, education and research. अब आते हैं हम लोग जनरेशन पे कि कंप्यूटर पहला जनरेशन में क्या था, सेकेंड जनरेशन में क्या था, थर्ड जनरेशन में क्या था। तो सबसे पहले आते हैं फर्स्ट जनरेशन में। तो जो सबसे पहला जो जनरेशन था 1946 से 1955, इसमें जो इंटरनल जो चिप यूज होता था वो क्या यूज होता था, वैक्यूम ट्यूब। जैसे कि स्क्रीन पे देख पा रहे हो वैक्यूम ट्यूब्स, ये इस्तेमाल होता था क्या फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर में। देखो डेट ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, कोई भी जैसे रेलवे का एग्जाम हो गया, एसएससी का एग्जाम हो गया, या फिर बेल्ट्रॉन का एग्जाम हो गया, ये सब में ज्यादातर डेट नहीं पूछा जाता है। ये पूछा जाता है कि, कि फर्स्ट जनरेशन में क्या यूज होता था, सेकेंड जनरेशन में क्या यूज होता था, तो ये सब चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो देखते हैं पहला जनरेशन में क्या है, वैक्यूम ट्यूब्स। तो इसमें क्या है कि साइज बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता था, एक एक कंप्यूटर एक एक रूम, दो दो रूम ले लेता था, और उसका जो अब एक एक रूम उसका जो बिजली कैपेसिटी, बिजली जो लेता था वो भी बहुत लेता था, और जो हीट जो जनरेट हो रहा था बहुत ही ज्यादा होता था। तो सेकेंड जनरेशन को क्या हुआ, तो उसमें ट्रांजिस्टर यूज होने लगा। उसको क्या किया, वैक्यूम ट्यूब को रिप्लेस करके उसके जगह क्या यूज होने लगा, ट्रांजिस्टर। उससे क्या हुआ कि थोड़ा सा हीट क्या होगा, मिनिमाइज हो गया, और प्रोसेसिंग स्पीड भी थोड़ा सा हाई हुआ। जैसे कि हम लोग सिम में भी यूज करते हैं, पहले जो one G, two G, three G, four G, अभी हम लोग फोर जी फिर फाइव जी का टेस्टिंग चल रहा है। तो ये क्या हो रहा है कि अपने आप को डेवलप करता है, वो और भी स्पीड होता है। उसी तरह ये सेकेंड जनरेशन। उसके बाद आता है कंप्यूटर में थर्ड जनरेशन। थर्ड जनरेशन में क्या यूज होने लगा, आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट्स। आईसी कब यूज होने लगा, 1966 से 1975 में आईसी यूज होने लगा। इससे क्या हुआ कि कंप्यूटर का साइज छोटा हो गया और प्रोसेसिंग स्पीड भी थोड़ा सा हाई हो गया। उसके बाद फोर्थ जनरेशन में 1976 से 1980 के बीच में क्या आया, माइक्रो प्रोसेसर आया, जो अभी हम लोग फिलहाल यूज कर भी रहे हैं। तो माइक्रो प्रोसेसर में क्या है, आखिर वो वही आईसी, बहुत सारे आईसी मिलके एक माइक्रो प्रोसेसर बनता है। तो ये किस समय इस्तेमाल हुआ, फोर्थ जनरेशन में। उसके बाद आया क्या, फाइव जनरेशन, ये 1980 के बाद आया। ये क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये इंटेलिजेंस मतलब दिमाग, आर्टिफिशियल दिमाग। तो ये किसमें है, रोबोटिक्स। तो ये एआई जो फिफ्थ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर जो यूज करता है, एडवांस माइक्रो प्रोसेसर, वो कहां तुम्हारा रोबोटिक्स में काम आता है, रोबोटिक्स में। तो अभी हम देखें जनरेशन के हिसाब में कितना जनरेशन हुआ, फाइव जनरेशन। फर्स्ट जनरेशन में क्या यूज होने लगा, आ, क्या यूज होता था, वैक्यूम ट्यूब। उसको रिप्लेस करके क्या आया गया सेकंड जनरेशन में, ट्रांजिस्टर्स। उसके बाद उसको रिप्लेस करके थर्ड जनरेशन में आया IC, integrated circuit. Fourth generation में एडवांस माइक्रो, माइक्रो प्रोसेसर। उसके बाद फिफ्थ जनरेशन में क्या आया, एडवांस माइक्रो प्रोसेसर। तो जनरेशन के हिसाब से कंप्यूटर को कितना जनरेशन में बांटा गया, पांच जनरेशन। अब आते हैं हम लोग कंप्यूटर आखिर वर्क कैसे करता है। तो, क्योंकि कोई भी होता है principle, working principle of a computer, मतलब कोई भी मशीन है तो किसका आ, काम करने का तरीका, कंप्यूटर भी एक मशीन है, ऑटोमेटिक मशीन है, तो वो कैसे काम करता है। तो सबसे पहले क्या करता है वो, सबसे पहले वो लेता है इनपुट, क्योंकि अगर किसी चीज पे उसको काम करना होगा तो वो चीज पहले लेना होगा, डेटा लेना होगा, तो वो सबसे पहले क्या करता है, इनपुट। तो इनपुट लेने के बाद इनपुट क्या लिया, डेटा। अब उस डेटा को वो क्या करेगा, प्रोसेस करेगा। उस डेटा को जब प्रोसेस कर देता है तो प्रोसेस करके वो बन जाता है तुम्हारा इंफॉर्मेशन, जो डेटा से हमको मतलब समझ में आता है। और उस डेटा को वो क्या करता है, चाहे तो स्टोर करता है या फिर आउटपुट के रूप में हम लोग को वापस दे देता है। एज ए, किसी चीज को अगर हम लोग पढ़ते हैं तो हमेशा बुकिश लैंग्वेज में आउट ऑफ वर्ल्ड भी, uh, मतलब वर्ल्ड के हिसाब में, मतलब रियल लाइफ में भी हम लोग इसको इंप्लीमेंट करके समझ सकते हैं। जैसे कि अगर हम किसी दर्जी के पास जाते हैं तो सबसे पहले क्या देते हैं, उसको रॉ मटेरियल देते हैं, कच्चा माल देते हैं। जैसे कोई कपड़ा का, आ, कपड़ा लेके गए दो मीटर, वो कपड़ा अभी फिलहाल कोई काम का, ज्यादा काम का है नहीं, तो उस वो क्या हुआ, रॉ मटेरियल।
उसके लिए क्या है, दर्जी के लिए इनपुट। हम क्या किए, दर्जी को दिए, इनपुट दिए, दर्जी क्या किया, उसको सिला, सिल को वो क्या किया, प्रोसेस किया, क्या क्या प्रोसेस किया, प्रोसेस करने के बाद वो क्या बन गया, शर्ट। वो उसको क्या करेगा, आउटपुट, मतलब वो हमको देगा या फिर स्टोर करके रख लेगा। इस तरह से समझ गया तो क्या क्या हुआ, कंप्यूटर पहले क्या करता है, इनपुट, फिर क्या करता है उसको प्रोसेस, फिर उसके बाद आउटपुट या फिर स्टोर। ये था इसका वर्किंग प्रिंसिपल। अब आते हैं उसके डिवाइसेस में, पार्ट्स में। पार्ट्स तो ऐसे इस तरह बहुत है, लेकिन इस हिसाब से वर्किंग प्रिंसिपल के हिसाब से इसके पार्ट्स को हम लोग डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले क्या हुआ, इनपुट अगर लेगा तो उसके लिए इनपुट डिवाइस का जरूरत पड़ेगा, प्रोसेस करेगा उस डेटा को तो उस डेटा के लिए प्रोसेसिंग डिवाइस का जरूरत पड़ेगा, फिर अगर हम उसको हमको आउटपुट देना हुआ तो आउटपुट डिवाइस का जरूरत पड़ेगा, स्टोर करने के लिए स्टोरेज डिवाइस और यूजर जो हम लोग यूज करते हैं उस डिवाइस को। तो ये हुआ तुम्हारा पांच इसका डिवाइसेस। सबसे पहले आते हैं हम लोग इनपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस का मतलब क्या हुआ, कंफ्यूजन होने का कोई जरूरत नहीं। इनपुट क्या है, इनपुट मतलब इन करना, मतलब किसी चीज को इनसाइड भेजना। अब जैसे कीबोर्ड, सबसे पहला आया मेरा पे कीबोर्ड। तो कीबोर्ड क्या करता है, अगर हम कीबोर्ड में ए प्रेस करते हैं तो ये जो ए है ये कहां गया, सीपीयू में, बाहर से अंदर, मतलब जो डेटा है वो कहां जा रहा है, बाहर से अंदर। किस डिवाइस की मदद से, तो कीबोर्ड। तो कीबोर्ड क्या बन गया, इनपुट डिवाइस। ये देख रहे हो कीबोर्ड में एक तरह का क्या है, टाइपराइटर की तरह दिख रहा है। अब हर एक कीबोर्ड है, अल्फाबेट्स भी है, बहुत सारा सिंबल भी है, न्यूमरिक भी है और बहुत सारे बटन भी है फंक्शनल की। तो ये सब कीज जितना भी है कीबोर्ड का वो अलग से एक वीडियो बनाएंगे, उसमें हम एक्सप्लेन करेंगे। फिलहाल हम देखते हैं कि कीबोर्ड क्या है, इनपुट डिवाइस है। दूसरे में आते हैं हम लोग माउस। तो माउस क्या है, एक, एक पॉइंटिंग डिवाइस है। स्क्रीन पर एक विशेष आइकन होता है जिसे माउस पॉइंटर या फिर कर्सर कहते हैं। माउस भी क्या है, इनपुट डिवाइस। जैसे कि हम क्लिक करते हैं किसी प्रोग्राम को, अगर हम ओपन करना होता है तो हम लेफ्ट क्लिक का इस्तेमाल करते हैं दो बार। अगर उस पर क्लिक करते हैं तो हम इंस्ट्रक्शन बाहर से अंदर भेजे कि हमको इस प्रोग्राम को ओपन करना है, तो ये क्या हो गया, इनपुट डिवाइस। माउस में कितना बटन होता है, दो बटन और एक बीच में स्क्रॉल बार। जो लेफ्ट साइड बटन होता है वो क्या होता है, अगर हम डबल क्लिक करते हैं तो उस प्रोग्राम को, किसी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर को खोलने का जरूरत होता है तो हम लोग डबल क्लिक करते हैं, लेफ्ट क्लिक। राइट क्लिक से क्या होता है, उस प्रोग्राम का प्रॉपर्टीज खुलता है। अगर कट, कॉपी, रीनेम, प्रॉपर्टी ये सब करने के लिए राइट क्लिक का इस्तेमाल करते हैं। और जो कर्स बीच में जो स्क्रॉल बार होता है वो किस लिए होता है, पेज को अप या पेज को डाउन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब आते हैं माउस में, और क्या बच गया यहां पर, माउस तो हो गया तुम्हारा इनपुट डिवाइस। उसके बाद नेक्स्ट जाते हैं जॉयस्टिक। जॉयस्टिक गेम खेलने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये भी एक तरह का पॉइंटिंग डिवाइस ही है। गेम खेलने के लिए माउस का इस्तेमाल कर नहीं सकते, माउस में उतना होता नहीं है, दो ही बटन होता है।
जॉयस्टिक में बहुत सारे बटन देख रहे होंगे स्क्रीन पे बहुत सारा बटन होता है, जैसे पबजी खेल रहे हैं, फायर के लिए अलग, गन उठाने के लिए, रिलोड के लिए अलग, तो ये सब टोटल बटन तो रहता नहीं, इसीलिए हम लोग जॉयस्टिक का इस्तेमाल करते हैं। तो जॉयस्टिक किस लिए है, गेमिंग डिवाइस है, ये भी गेमिंग इनपुट डिवाइस है। तो ये भी क्या है, इनपुट डिवाइस है। उसके बाद हम लोग आते हैं स्कैनर में। स्कैनर तो सबको ही जानते होंगे, फॉर्म फिलअप करने जाते हो तो अपना फोटो देते हो, साइबर कैफे वाले को, तो वो क्या करता है, उस फोटो को स्कैन करता है। स्कैन करने का मतलब क्या है, वो जो तुम्हारा हार्ड कॉपी जो तुम उसको फोटो दिए वो क्या किया, उसको सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट किया, डिजिटल फॉर्म में उसको कन्वर्ट किया। तो वो क्या स्कैनर स्कैनर का मदद से क्या हुआ, जो तुम्हारा बाहर का इंफॉर्मेशन था, डाटा था, वो उसको क्या किया, कंप्यूटर में भेज दिया। तो ये क्या हुआ, एक तरह का इनपुट डिवाइस। मेमोरी कार्ड हो गया, कार्ड, मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव नहीं, पेन ड्राइव तो स्टोरेज डिवाइस है। मेमोरी कार्ड रीडर जो तुम्हारा मेमोरी कार्ड से इंफॉर्मेशन को रीड करता है, इनपुट करता है, तो ये भी क्या होगा, एक तरह का इनपुट ही डिवाइस है। उसका डेबिट कार्ड रीडर, ये क्या होता है, जब हम डेबिट कार्ड को स्क्रैच करते हैं तो इसमें क्या होता है, जो हम लोग डेबिट कार्ड में जो इंफॉर्मेशन होता है कहां पर इनपुट होता है, कहां पर तुम्हारा उस मशीन में, तो ये भी मशीन क्या कर रहा है, इनपुट कर रहा है, उस डेटा को इनपुट कर रहा है, इसीलिए ये भी क्या मशीन हो गया, इनपुट डिवाइस। अब आते हैं हम लोग, बात आता है बारकोड रीडर में। मॉल में सब कोई गए होगे, सामान खरीदते होगे, सामान में देखते हो कि ज्यादा कैलकुलेटिंग नहीं करता, बस सामान ऐसे लेता है, बारकोड दिखाता है, मशीन से स्कैन करता है और स्कैन हो जाता है। तो ये क्या करता है, इस बारकोड में तुम्हारा बस एक कैरेक्टर छुपा रहता है, चाहे वो अल्फाबेट्स हो या नंबर हो। तो ये इसमें क्या, ये जो अल्फाबेट्स या तुम्हारा कोई प्राइस या उस जो शॉप से जो चीज खरीदे हो उसका कोई इंफॉर्मेशन उसमें नहीं रहता, वो बस एक कोड रहता है। उस कोड के रिलेटेड उस मशीन जो जो मशीन जो बारकोड रीडर जो जिस मशीन से कनेक्टेड, जिस कंप्यूटर से कनेक्टेड है, उसमें वो कोड से रिलेटेड सारा इंफॉर्मेशन सेव रहता है। तो ये यहां से बस उस कोड को स्कैन कोड करता है। तो बीसीआर एक तरह का क्या हुआ, इनपुट डिवाइस हुआ। आगे बढ़ते हैं magnetic ink character recognition, MICR, ये भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है। जैसे कि हम लोग चेकबुक का इस्तेमाल करते हैं, चेकलीफ के नीचे एक डिजिट लिखा रहता है, वो डिजिट मैग्नेटिक इंक का इस्तेमाल करता है। तो ये मशीन उस इंक को चेक करता है कि ये असल में वो मैग्नेटिक इंक है या नहीं। तो बैंक वाले इस रखते हैं MICR को ताकि वो चेक कर पाए कि ये जो चेकलीफ है ये ओरिजिनल है या फिर नहीं है। तो ये भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है। उसके बाद आता है OCR, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। मतलब ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन का मतलब है कि क्या, कि वो जितना जैसे हमको कोई लिखने दिया, आ, कोई टेक्स्ट फॉर्म में लिख के दिया एक पेज में, तो वो आ, बोला हमको टाइप करने का ज़रूरत है, हमको टाइप करके दे दो, तो तुम बैठोगे टाइप करने। लेकिन ओसीआर एक मशीन है, उस स्कैन किया, वो उसको क्या करेगा, उसको स्कैन करेगा, उसके बाद वो जो लिखावट है अगर वो डायरेक्टली उसको रिकॉग्नाइज कर लेता है और डायरेक्टली कन्वर्ट कर देता है उसको डिजिटल फॉर्म में, तो तुमको टाइपिंग करने का जरूरत नहीं पड़ता है। तो ये हैंडराइटिंग सही रहेगा तभी, ये नहीं कि जो सो लिख दिए तो आ, हो जाएगा, वैसा कुछ नहीं है। तो ये भी एक तरह का इनपुट डिवाइस है। उसके बाद आते हैं ओ O M R, O M R sheet में, ये ये तो सब जानते हो, एग्जाम देते हो ओ एम आर शीट में, तो टीचर तुम लोग को आ, इंस्ट्रक्शन देता है क्या कि जो भी गोल है पूरा गोल करने, क्योंकि ये कोई इंसान नहीं चेक करता, ये मशीन से चेक होता है। तो मशीन में इंस्ट्रक्शन तो सेट रहता है, मशीन तो जितना बोला जाएगा उतना ही करेगा। अगर वो डॉट में अगर उसको हल्का से भी कुछ दिख जाता है तो उसको इनकरेक्ट कर देता है, इसीलिए इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि उसको टोटली राउंड कर ले। तो ये भी क्या करता है, ओएमआर को शीट को रीड करता है, इनपुट करता है डेटा को, तब उसको प्रोसेस करके वो देता है। तो ये भी क्या हुआ, इनपुट करता है। तो ये भी क्या हो गया, एक तरह का इनपुट डिवाइस हो गया। उसके बाद आते हैं, अब ये हो गया टोटल इनपुट डिवाइस, अब खत्म हो गया इनपुट डिवाइस। अब आता है प्रोसेसिंग डिवाइस, जो डेटा इनपुट हो चुका है अब उस डेटा को क्या करना है, प्रोसेस करना है। तो प्रोसेसिंग करने के लिए एक डिवाइस आता है सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इसको ब्रेन ऑफ अ कंप्यूटर भी बोला जाता है, क्योंकि सारा कंट्रोलिंग जितना भी फीचर है, इनपुट आउटपुट टोटल ये कंट्रोल कौन करता है, तुम्हारा सीपीयू करता है। अब यहाँ कंफ्यूजन क्या है कि ये जो पूरा बोर्ड जो देखते हो, पूरा डब्बा जो देखते हो उसको बोलते हो सीपीयू, लेकिन मेन में वो सीपीयू नहीं है। ये देख रहे हो जो स्क्रीन में जो छोटा जैसे चिप देख रहे हो वहां पर स्क्रीन पे, वो चिप जो वहां लगा रहता है माइक्रो प्रोसेसर, उसी को सीपीयू, असल में सीपीयू कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, उसको कैबिनेट किया जाता है, पूरा डब्बा को हम लोग कैबिनेट करते हैं, उसके अंदर मदरबोर्ड आता है और भी अलग सामान आता है। अब आगे बढ़ते हैं सीपीयू के पार्ट्स में कि सीपीयू कितने पार्ट का है। अब सीपीयू को देखो दो पार्ट है, ALU and CU। CPU अगर बड़ा में देखेंगे कैबिनेट में तो एक एमयू भी आ जाता है, लेकिन फिलहाल सीपीयू के अंदर दो ही होता है, ALU and CU। ALU क्या है, arithmetic logical, arithmetic logical unit, मतलब जितना भी कैलकुलेशन का काम हो, जैसे two plus three, two into three, two divided by three, ये जितना भी कैलकुलेशन मैथमेटिकल कैलकुलेशन है वो टोटल कहाँ होता है, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट में। और जैसे two is greater than three, two equal to three, तो ये सब क्या है, लॉजिकल काम है। तो अर्थमेटिकल प्लस लॉजिकल काम, ये दोनों काम कहां पर होता है, तुम्हारा एएलयू में होता है। उसके बाद आता है तुम्हारा दूसरा पार्ट सीयू, कंट्रोल यूनिट। ये total input device, output device, जितना भी हम लोग कनेक्ट करते हैं या फिर जितना भी डेटा फ्लो है इधर से उधर जाना, सीपीयू से ram, ram से सीपीयू, हार्ड डिस्क, जितना भी डेटा फ्लो है वो टोटल कंट्रोल कहां से होता है, सीयू से होता है। क्योंकि अगर प्रिंट मारते हैं, पांच प्रिंट मारे तो पहला प्रिंट कौन जाएगा, जो पहला भेजा गया, ये नहीं कि जो आखिरी भेजा उसको पहले भेज दें। तो ये सारा टोटल कंट्रोलिंग कहाँ है, सीयू से होता है। आज का वीडियो हम लोग यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि ज्यादा अगर लेंदी बनाएंगे तो समझ में आएगा नहीं और दिमाग डिस्ट्रैक्ट भी होता है। तो आज के लिए आप लोग के लिए एक सवाल है, सब तो जानते हैं कि फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है, सब बोलेंगे चार्ल्स बैबेज। अब बहुत सब स्टूडेंट को ये नहीं पता है कि मदर ऑफ कंप्यूटर क्यों कौन है और इसको क्यों कहा गया है। अगर जिसको पता है वो मेरा कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कर दें, गूगल का इस्तेमाल नहीं करें, कोई फायदा है नहीं। बाद में नेक्स्ट वीडियो आएगा, हम बता देंगे कि आ, कौन है मदर ऑफ कंप्यूटर और उसको क्यों कहा गया है मदर ऑफ कंप्यूटर। अगर ये वीडियो आपको इंफॉर्मेशन पहुंचाया है और आपको अच्छा लगा है तो इसको सब्सक्राइब कर दे।